Hello friends, welcome to Manan classes. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे class 10th mathematics NCERT का चैप्टर नंबर 11 Constructions के बारे में। तो सबसे पहले अपन Introduction के बारे में बात करेंगे कि अपन रूलर और कंपास की हेल्प से डिफरेंट डिफरेंट एंगल कैसे ड्रॉ करेंगे, वो आपके Introduction में काम आएगा, तो ध्यान से देखना। लेकिन इसमें आप इतना ये भी ध्यान रखना कि अपन जो अपना जो सिलेबस है 20 से 21 के बीच में है, ठीक है। इसमें जो सिलेबस आपकी एग्जाम में आएगी उसी सिलेबस के बारे में यहाँ पे अपन डिस्कस करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट ईयर में अपन डाल देंगे सारा वो कंप्लीट करके। तो देखिए सबसे फर्स्ट अपन डिस्कस करते हैं 30 degree angle, 45 degree angle, 60 degree, 90 degree, फिर आपका 120 डिग्री, फिर इन दोनों के बीच में एक एंगल 105 डिग्री और फिर 180 डिग्री। इन एंगल के बारे में अपन डिस्कस करते हैं कि रूलर एंड कंपास की हेल्प से एंगल कैसे ड्रॉ करेंगे। तो सबसे फर्स्ट में देखिए 60 डिग्री में ड्रॉ कर रहा हूं, तो एक कंपास को ओपन कीजिए इतना, ठीक है ना, एक लिमिटेशन के अकॉर्डिंग ओपन कर लीजिए, ये लीजिए, ठीक है। और पूरे इस कंपास को आपको मूव करवाना है पूरा, ये लीजिए, ठीक है। घुमाने के बाद में इस पॉइंट पे इस कंपास की नोक को रख के एक आर्क ड्रॉ करना है। ये जो आर्क है इससे मैं ज्वाइन कराऊं इस पॉइंट के साथ में, तो कौन सा एंगल हो गया आपका 60 डिग्री। फिर एक आर्क आपको यहां पे ज्वाइन करवाना, क्लियर। तो ये एंगल कितने का हो गया आपका 90 डिग्री हो गया, 120 डिग्री। ये कितने का हो गया 120। फिर मैं इस पॉइंट पे रख के एक आर्क और ड्रॉ करूं तो ये कितने का हो गया 180। तो ये 60 का हो गया, ये 120 का हो गया और ये आपका 180 का हो जाएगा, ठीक है। तो 60 डिग्री सबसे पहले मैं ड्रॉ कर देता हूं। ये एंगल कितने का हो गया 60 डिग्री और ये एंगल हो गया आपका 120 डिग्री, ठीक है। इतना आपको माइंड में रखना है, क्लियर बात। अब यदि मैं 90 डिग्री का एंगल बनाऊं तो 60 तो हो गया, 90 कहां पे 120 भी हो गया, ठीक है। यानी ये एंगल तो हो गया आपका, ये भी हो गया। उसके बाद मैं 90 की बात करूं तो इस पॉइंट पे कंपास को रखना है, एक आर्क यहाँ पे ऐसे ड्रॉ कीजिए और फिर एक आर्क ऐसे ड्रॉ कीजिए। ये कौन सा एंगल हो गया आपका 90 डिग्री, ठीक है ना। ये कौन सा हो गया आपका 90 डिग्री।
ये लीजिए 90 डिग्री, ठीक है, यानी यहाँ से यहाँ तक पूरा एंगल कितना हो गया 90 डिग्री। अब मुझे 30 डिग्री भी बनाना है, तो 30 डिग्री किसका हाफ होता है, 60 का हाफ 60 डिग्री होता है, यानी 30 डिग्री होता है। तो सबसे पहले आपने आर्क यहाँ से ड्रॉ किया ही है और सेम ही आर्क यहाँ से आपको ड्रॉ करना है ऐसे, यानी बाइसेक्टर कर रहे हैं अपन, फिर सेम आपको ये लीजिए और सेम इस पॉइंट पर रखो, इस पॉइंट पर रख के ऐसे कटिंग कर दो, ठीक है ना। या फिर आप इस कंपास को जितना ये आर्क ड्रॉ किया उतना ओपन कर लो, ये लीजिए ओपन कर लिया, इस पॉइंट पे एक आर्क यहाँ पे और इस पॉइंट से एक आर्क यहाँ पे, इन दोनों आर्क को इस पॉइंट से ज्वाइन करवा दीजिए। ये लीजिए, ये एंगल कौन सा हो गया आपका 30 डिग्री, यानी ये जो एंगल हो गया वो कितना हो गया 30 डिग्री, और ये पूरा कितना हो गया 60 डिग्री, और ये पूरा कितना हो गया पूरा 90, और ये 20। अब मुझे एक बनाना है कौन सा एंगल, 40 डिग्री एंगल, 45 डिग्री, यानी ये 30 हो गया, ये और बना लेते हैं अपन। तो ये कहाँ से बनाएँगे, इस 90 का पॉइंट और ये पॉइंट, कंपास को इतना ओपन करना है। ये लीजिए ओपन कर लिया। एक आर्क ये जरूरी नहीं, आप अपनी इच्छा से भी ओपन कर सकते हो, ये लो इससे भी हो जाएगा काम, ठीक है ना। मैं थोड़ा सा बड़ा बाहर की तरफ बना लिया, ठीक है। एक आर्क तो ये हो गया आपका, सेम ही इस पॉइंट पे रखो, एक आर्क ये हो गया। ये एंगल कितने का हो जाएगा आपका, 45 डिग्री का एंगल हो जाएगा, ठीक है ना। आप रिवाइज करके एक एक देखना, समझ में आ जाएगा आपको। ये लीजिए, ये एंगल कितना हो गया आपका, 45 हो गया। अब मुझे एंगल ड्रॉ करना है 105। अब 90 के अंदर आप 15 को ऐड कर दो तो 105 आ गया, और 120 में 15 को माइनस कर दो 105 हो जाएगा। यानी 90 और 90 और 120 के बीच में ये डिफरेंस आ रहा है, तो इनके एकदम बीच में होगा। तो इन्हीं दोनों पॉइंट से लेना आपको, कौन सा पॉइंट, एक पॉइंट तो ये 90 वाला हो गया, देखो मैं ये एक सेम आर्क से ले रहा हूं, ठीक है ना, ध्यान रखना। तो एक इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूं, एक आर्क ये हो गया आपका, इस पॉइंट पे रखे काटूं तो एक आर्क ये बनाएँगे अपन, इन दोनों को ज्वाइन करवोगे तो ये आ जाएगा आपका 105। ये जो पूरा एंगल है वो कितना आ जाएगा, 105 डिग्री आ जाएगा, ठीक है। ऐसे अपन सारे एंगल ड्रॉ कर लेंगे। अब इसमें एक चीज और ध्यान में रखना है कि कोई भी लाइन गिवन आपको, जैसे सपोज कि एक लाइन गिवन है, ये लाइन मैं ले लेता हूं, 6 सेंटीमीटर की लाइन है, कितनी सेंटीमीटर की है, 6 सेंटीमीटर लाइन है। इस लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करना है, क्या करना है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। ये 9th class में आप डिस्कस करके आए हो, लेकिन मैं तो ओनली Introduction में आपको बता रहा हूं। इस 6 सेंटीमीटर लाइन का आपको क्या करना है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करना है। तो इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर अपन ऐसे करेंगे कि कंपास को आधे से ज्यादा ओपन करना है। तो देखो आधा तो ये रहा, आधे से ज्यादा ये लीजिए, एक आर्क यहाँ पे ड्रॉ कीजिए और एक आर्क यहाँ पे ड्रॉ कीजिए। सेम ही आपको इस पॉइंट पर रखना है। एक आर्क ये हो गया और एक आर्क आपका ये हो गया। इन दोनों को ज्वाइन करवा देता हूं। ज्वाइन करने के बाद में ये जो लाइन आपकी, ये क्या होगी, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगी। परपेंडिकुलर यानी ये 90 डिग्री एंगल होगा और ये भी 90 होगा और ये वाली साइड इस साइड के इक्वल होगी। इतना आपको माइंड में रखना है, ठीक है। फिर अपन नेक्स्ट इसके Introduction की बात करें Constructions के, तो आपका जो फर्स्ट एग्जाम्पल के फॉर्म में दिया हुआ है 11.1, ठीक है, Construction 11.1, तो उसमें आपके जो सिलेबस में वो है किसी लाइन का अपन को डिवाइड करना है, किस रेशियो में डिवाइड करना है वो गिवन है। तो आपका जो क्वेश्चन यानी इसमें गिवन है एग्जाम्पल के तौर पे, वो क्या है, divide in a line segment in given a ratio. तो सपोज यहाँ पे कोई रेशियो लिया हुआ है एम इक्वल टू थ्री और एन इक्वल टू टू, ठीक है, ऐसे आपको डिवाइड करना है। तो देखो मैं भी ले लेता हूं एम इक्वल टू थ्री और एन इक्वल टू टू, इन दोनों का सम करूं तो कितना आ गया, फाइव आ जाएगा। यानी जो रेशियो है वो थ्री रेशियो टू के अंदर एक लाइन सेगमेंट को डिवाइड करना है। अब अपने पास में लाइन सेगमेंट नहीं है तो मैं एक ऐसे एक लाइन सेगमेंट ले लेता हूं अपनी मर्जी से। तो मैंने ये लाइन सेगमेंट ले लिया, यहां से लेके यहां तक, ये लीजिए इतनी लंबी ले लेता हूं। इस लाइन सेगमेंट का नाम ए और बी। अब इसको आपको थ्री रेशियो टू के अंदर डिवाइड करना है, ठीक है। अब अपन को पता नहीं कि इसका जो पॉइंट होगा बीच के अंदर वो कहाँ पे, लेकिन पता नहीं। आपको डिवाइड करना है थ्री रेशियो टू के अंदर डिवाइड करना है। तो सेम आपको एक नीचे की तरफ एक लाइन ड्रॉ करनी है, ये लीजिए, ऐसे ही कोई एंगल विदाउट एंगल के आप ड्रॉ कर दीजिए। ये लीजिए मैंने ड्रॉ कर दी, ठीक है, इतनी आपको ड्रॉ करनी है। इस लाइन को ए एक्स मान लेता हूं, कौन सी लाइन हो गई है, ए एक्स हो गई। अब सेम ही आर्क के टोटल कितने, सम कितना है फाइव, तो सेम आर्क के आपको यानी लेंथ आपकी क्या हो, इक्वल लेंथ पे आर्क ड्रॉ करने, कहां से, ए पॉइंट से करने हैं। तो ये ए वन हो गया, फाइव ड्रॉ करने, ये ए टू हो गया, ये ए थ्री हो गया, ए फोर हो गया, ए फाइव हो गया, ठीक है, इतना आपको ड्रॉ करना है। तो ये पॉइंट कौन सा हो गया आपका, ए वन हो गया, ए टू हो गया, ए थ्री हो गया, ए फोर हो गया, ए फाइव हो गया, ठीक है। आपको करना क्या है, जो लास्ट वाला पॉइंट है ए फाइव, उसको ज्वाइन करवाना बी के साथ में, तो join B five, B A five join करवाना, ये लीजिए ज्वाइन करवा देते हैं। यानी सबसे पहले एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ की, की है मैंने ए बी, फिर ए से एक लाइन ऐसे ही, ठीक है ना, इमेजिनरी एक लाइन ड्रॉ कर ली मैंने ए एक्स, और उस ए एक्स लाइन पे डिफरेंट डिफरेंट यानी जो सेम आर्क आपको ड्रॉ करने A one, A two, A three, A five, A four, ठीक है ना ये। फिर ए फाइव को बी से ज्वाइन करवा दिया, इतना आपको करना है। अब इस बी ए फाइव के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करनी है, कहां पे करनी है, ए थ्री में, क्योंकि ये इतना पार्ट कितना है, थ्री वाला पार्ट है, और ये पार्ट कितना है, टू वाला पार्ट। देखो A one, A two, A three, ये कितनी वैल्यू हो गई थ्री, और ये कितनी हो गई टू यूनिट हो गई, ठीक है। तो जितना एंगल यहाँ पे आपको ड्रॉ किया हुआ है, कहाँ पे, यहाँ पे, वही सेम एंगल आपको ड्रॉ करना पड़ेगा ए थ्री पे भी। तो ये लीजिए मैं एंगल ड्रॉ कर देता हूँ, थोड़ा सा ज्यादा ओपन कर लेता हूँ इसको, ये लीजिए, ये जितना एंगल है उतना ही आपको ए थ्री पे भी ड्रॉ करना है। वो लाइन क्या होगी, दोनों पैरेलल। अब ये एंगल को अपन मेजर कैसे करेंगे, इस पॉइंट पे इस कंपास की नोक रख के और यहां तक ज्वाइन कर लो। ये लीजिए, देखो थोड़ा सा और ओपन कर लेता हूं मैं इसको, ये लो, ऐसे मेजर करना आपको, ठीक है। फिर सेम ही आपको इस पॉइंट पर रख के, ये लीजिए, ये एंगल आ जाएगा आपका, ठीक है। अच्छा ये यहां से है ना, एक मिनट में सही से करता हूं इसको। ये मेजर किया मैंने, फिर इसको मेजर कर लिया, ठीक है। इसको मैं इसके साथ में ज्वाइन करवा देता हूं, ये लीजिए, ये पॉइंट ले लेता हूं मैं सी। अब ये वाला एंगल इस एंगल के देखो, एंगल लाइन और एंगल में आप डिस्कस करके आए हो कि ये वाली लाइन और ये वाली लाइन पैरेलल है, तो ये वाला एंगल और ये वाले एंगल क्या होंगे, इक्वल होगा। तो ये वाला एंगल और ये एंगल इक्वल हो गए। कौन से एंगल है, क्रॉस्पॉन्डिंग एंगल है। तो ये वाली लाइन इस लाइन के क्या होगी, पैरेलल होगी, ठीक है। तो जितना ये रेशियो होगा उतना ये होगा। अब ये जो वैल्यू है वो कितनी है, थ्री है, और ये वैल्यू कितनी है, टू है। तो इन दोनों ट्राइंगल को मैं सिमिलर कह सकता हूं। क्यों कह सकता हूं वो भी देख लीजिए कि ट्राइंगल, ट्राइंगल अपन बीपीटी के अंदर डिस्कस करके आए हैं कि ये वाली लाइन इस लाइन के इक्वल है, तो ये वाला एंगल इक्वल आ गया और ये आपका क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा। ये कॉमन हो गया, ये दोनों इक्वल हो गया। तो एंगल एंगल सिमिलरिटी रूल से कह सकता हूं कि triangle A A three C similar by triangle या फिर आप ऐसे कर सकते हो बीपीटी थ्योरम से कह दो ना डायरेक्ट ही, ठीक है ना। इसको मैं हटा देता हूं कि line A three C parallel to A five B, ये दोनों पैरेलल है, तो बीपीटी थ्योरम के अकॉर्डिंग ये रेशियो और ये रेशियो कौन सा, ए ए थ्री अपॉन में ए थ्री ए फाइव, ये रेशियो किसके इक्वल होगा, इस रेशियो के, यानी इस और इस साइड का रेशियो ए सी अपॉन में बी सी, ठीक है। अब ए थ्री की वैल्यू कितनी है, थ्री, और ए थ्री फाइव की वैल्यू कितनी है, टू, तो ये वैल्यू आ जाएगी ए सी अपॉन में बी सी। और ये तो बताना था आपको कि इस रेशियो को, ये थ्री रेशियो हो गया और ये टू हो गया, तो इसी को लिख सकता हूं मैं ए सी अपॉन में B C equal to three ratio two. ये आ जाएगा इस क्वेश्चन का आपका आंसर, ठीक है। आपकी बुक के अंदर एग्जाम्पल के तौर पे गिवन है आपको, आप देख लेना उसको, उसकी कंस्ट्रक्शन ही सेम आपको क्वेश्चन के अंदर अप्लाई करनी है, ठीक है। कंस्ट्रक्शन आपको खुद को लिखनी है, क्लियर बात। अब चलते हैं अपन इसके एक्सरसाइज 11.1 के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे। देखिए एक्सरसाइज 11.1 का फर्स्ट क्वेश्चन आपको गिवन है कि draw a line segment of length 7.6 centimetre and divided it in ratio five ratio eight के अंदर। अब रेशियो गिवन आपको ये, इन दोनों का सम करेंगे तो 13 आ गया। मेजर द टू पार्ट, और उस लाइन सेगमेंट को टू पार्ट में मेजर करना है, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो आपको 7.6 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर लेता हूं मैं। ये लीजिए 7.6 सेंटीमीटर की एक लाइन है, ठीक है, ये मैंने ड्रॉ करके रखी हुई है पहले से। अब आपको इस लाइन को किस रेशियो में डिवाइड करना है, फाइव रेशियो एट के अंदर है। इन दोनों का सम कितना होगा, 13, और ये लाइन कितनी हो गई, कौन सी हो गई, ए बी एक लाइन हो गई जिसकी वैल्यू कितनी है, A B equal to 7.6 centimetre. Clear बात। अब आपको एक इमेजनरी लाइन यहाँ पे माननी है, उसकी लेंथ आपको पता नहीं है, ऐसे ही मान लेता हूं मैं ए एक्स ले लेता हूं, ये लीजिए, ठीक है, ये ए एक्स लेंथ की एक लाइन हो जाएगी आपकी, और इस लाइन पे सेम लेंथ के आर्क ड्रॉ करने हैं, कितने करने हैं, 13 करने हैं। तो ये लीजिए मैं 13 आर्क ड्रॉ कर लेता हूं, ठीक है, 13 कर लेता हूं मैं, यहां से रख के ये one two three four five six seven eight nine टेन, इलेवन, ट्वेल्व और ये आपका थर्टीन, ठीक है। कौन से कौन से हो गए देखो, मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पे, A one, A two, A three, A four, A five, A six, A seven, A eight, A nine, A ten, A eleven, A twelve और ए थर्टीन। ये लाइन आपकी ए एक्स थी। अब आपको जो लास्ट पॉइंट है थर्टीन वाला, इसको बी से ज्वाइन करवाते हैं अपन। Introduction मैंने आपको बताया हुआ है, तो इस पूरी लाइन को बी से ज्वाइन करवा दो। ये लीजिए, इस पॉइंट को इस पॉइंट से ज्वाइन करवाना, ये ज्वाइन करवा देते हैं, ठीक है ना। अब सेम ही आपका दूसरा पॉइंट कौन सा है, फाइव है, यानी ये जो लेंथ होगी ये आपकी इतनी, ये फाइव तक है, ठीक है ना, ध्यान रखना। और ये कितना आपका एट पॉइंट है। अब सेम ही एंगल आपको ड्रॉ करना है, कहाँ पे, ए फाइव पे ड्रॉ करना है। तो यहाँ पे एंगल कितना हो जाएगा वो देखो, ये ड्रॉ कर लेता हूं मैं, ठीक है, इतना। ये जितना एंगल ड्रॉ करना है आपको सेम ही आर्क यहाँ पे ड्रॉ कीजिए, ये लीजिए, ठीक है ना। ये बाहर की तरफ है लेकिन आप देख लेना इसको थोड़ा सा, ठीक है, बाहर की तरफ बनेगा कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं मेजर कर लेता हूँ, ऐसे आपको मेजर करना है, देखो सेम लाइन पे आपको मेजर करना है। ये लीजिए एग्जैक्ट आ जाएगा। अब इस पॉइंट पर रख के एक आर्क ड्रॉ कीजिए, इस आर्क को ये ड्रॉ कर दिया मैंने, इसी आर्क को ज्वाइन करवाना है ए फाइव के साथ में। तो ये लीजिए मैंने ए फाइव के साथ में, ठीक है ना, ए फाइव ये ड्रॉ कर दिया, ठीक है। अब ये जो ए से लेके ए फाइव तक जो लेंथ है वो कितनी आपकी फाइव, और ए फाइव से लेके ए थ्री तक लेंथ कितनी आपकी एट। तो ये वाली लाइन तो सिमिलर हो गई, सिमिलर नहीं क्या हो गया आपका, पैरेलल लाइन हो गई, ठीक है। इस पॉइंट का नाम आपका कौन सा, सी। तो आपको यहाँ पे रिप्रेजेंट करना है ऐसे कि in triangle A A thirteen B के अंदर A five, A five C parallel है ए थर्टीन बी के, ये दोनों पैरेलल है। तो according to basic proportion theorem, Thales theorem या फिर बीपीटी बोल सकता हूं, उससे मैं इसके जो रेशियो है कौन सा, ए ए फाइव और फिर आपकी साइड कौन सी है ए फाइव ए थर्टीन का रेशियो किसकी इक्वल होगा, ए सी अपॉन में सी बी, या फिर मैं लिख सकता हूं इसी को, इसकी वैल्यू तो हो गई अपने पास फाइव अपॉन में इसकी वैल्यू कितनी हो गई एट, और ये लिख सकता हूं मैं ए सी अपॉन में बी सी, यानी इसी को मैं लिख सकता हूं ए सी रेशियो बी सी की वैल्यू कितनी आ गई फाइव रेशियो एट। यानी आपको क्या करना है, इस लाइन सेगमेंट को फाइव रेशियो एट के अंदर डिवाइड करना था और ऐसे अपन डिवाइड करेंगे। Construction by step by step आपको खुद को रिप्रेजेंट करनी है। क्लियर बात? ये था आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ठीक है। और नेक्स्ट अपन नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.